कि हाज फ्रेंज आज हम आपको फसिटिप यह है कि हम आपको एमसा फीज के बारे में बताएंगे इसमें नुपन के थी हैं जो भी यहां पर मेन्यू है यहां रफिस बटन में आ जाते हैं ऽाएं हर किसी का नाम लिखा हुआ है, हॉम में न्यूट, ये इंसर्ट यह यह सारे जो है ना, अलग अलग लिखे हुएं, हम इसको डिफेंड करेंगे, और इसके अलावा ये हम कहां पर यूज करते हैं, और किस क्या क्या यहां पर हम कर सकते हैं, साफ्ट्वेर के थूरी सी इंफर्मेशन हमें ये भी होनी चाहिए ज्यादा तर आप जहां पर इंटर्वियूज के लिए जाते हो तो ये बात जरूर डिसक्रस करते हैं कि आपने क्या क्या सिखा है और ये फलाना साफ्ट्वेर या एक्सल में और पावरपाइंट में या में में क्या डिफरेंस हैं तो हम हर किसी को डिफाइंड करते चलेंगे स्टेप बाइस अभी हम डिसक्रस कर रहे हैं में साफीस तो में साफीस जो भी आफीस की डिजाइनिंग माटीरियल होता है यानि अगर कोई पेपर लेटर जो है एप्लिकेशन डिजाइनिंग करना या उसमें एडिटिंग करना सारी चीजें आप इविन कार्ट वगिरा भी डिवलप बनाकर और जो हैं बना सकते हो इसमें इसके यह बहुत इंपर्टन्ट है आप इसको सीरियस लें तो इंशालला आप बहुत बहुत ही अच्छी तरह से सीखेंगे अभी तो हमारी स्टार्डिंग है और हम इसको बिल्कुल डीपली से पढ़ेंगे और आई होप आपको कोई सेंटर्स वगरा जोइन करने की जरूरत नही आप इसमें वो सारे आप यहां पर करेंगे कार्ड वगरा बनाना एप्लिकेशन बनाना उसकी सेटिंग करना एविन कोई तीसिस वगरा लिखना यह जो भी लिख वगरा का सारा सिस्टम होगा उसको डिजाइनिंग सारा आप जो है साफ्वेर के थूप करेंगे और मैंस और उसके बाद जो होता है एकसर होता है एकसल होता है यह तीन चार चीजें यहीं बहुत काम आती है और हम आपको यह भी बताएंगे अपने इसमें के अगर आप इंटर्व्यू पर लिए जाते हैं तो में साफिस पर कौन-कौन से सवाला यह ना करते हैं आपको तो आप जो है जरूर देखिएगा और हमें जो है ना कमेंट के थूर जरूर इंफार्म कीजिएगा कि आपने कित जो है यहां तक करते हैं आप सेकिंड जो है विडियो आप पार्ट वन में देखेंगे और पार्ट टू पार्ट थी सारी जो है हम स्टेप बाई स्टेप करते आएंगे और इंशाल्ला आप 10 दिन के अंदर पूरी की पूरी MS वर्ड जो है ना एक मन्त के लिए आप एक्सल वगिरा साथ कुछ कर लेंगे आई होप इंशाल्ला इंशाल्ला ओके तो अभी तक कि यहां तक काफी है मिलते हैं दूसरे वीडियो में बाबाए दौाओं में याद अलाफिस